अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब? Welcome back to our channel. आज हम कहाँ जा रहे हैं, मतलब इस वीडियो में कहाँ जा रहे हैं वो पूछ, मतलब पूछ नहीं रही, बता रही हूँ। आज हम जा रहे हैं, आपको पता है अभी करंटली जब मैं ये वीडियो बना रही थी तब मैं थी Montana में। Montana से हम लोग जा रहे हैं Interlaken, Interlaken वेस्ट या ओस्ट पता नहीं कुछ तो की मैं बाद में बता दूँगी, ठीक है। तो फिर ये रहा जी हमारा मतलब Interlaken जाने वाला रास्ता। यहाँ पे मैं बैठी हूँ ड्राइवर सीट पे। मैं सच्ची बता रही हूँ, मुझे ना ड्राइविंग मतलब अच्छी लगती है, मतलब खाली रोड, स्पीड में जाना एंड ऑल, बट यहाँ पे जितना मैंने मतलब एंजॉय तो किया है जो भी व्यू था, बट ड्राइव करना मुझे लगा कि यार कोई मुझे इस ड्राइवर सीट से हटा दो, क्योंकि ना मेरा थोड़ा भी ध्यान मतलब ड्राइविंग में नहीं था, रास्ते से ज़्यादा इधर उधर मैं देख रही थी यार कितनी अच्छी सीनरीज हैं, this that and all kind of stuff. तो हम जैसे तैसे करके मैंने थोड़ा बहुत तो ड्राइव कर लिया, क्योंकि आ, मतलब होता है ना कि हाँ मुझे ड्राइव भी वहाँ पे करना था, थोड़ा मन था कि इतनी खाली खाली बड़ी बड़ी सड़कें, इतनी प्यारी प्यारी सी, तो ड्राइविंग करने का थोड़ा मन था, थोड़ा मन मतलब you know ये जो आसपास नज़र आ रहा था वो भी देखने का। ये देखो स्नोई माउंटेन्स, ओ गॉड माशाल्लाह माशाल्लाह, I am telling you अभी भी ना I am like I can't tell you, I can't tell you, किसी चीज़ से ना मैं कंपेयर ही नहीं कर सकती Switzerland की जो ब्यूटी है यार, अलग ही चीज़ है। एम्स्टर्डम भी माशाल्लाह से बहुत अच्छा है, बट वो अलग अच्छा है, ये अलग अच्छा है। There is no comparison, किसी चीज़ में ना वो कंपेयर ही नहीं कर सकते। तो हाँ जी, हम लोग चल पड़े हैं Interlaken. हाँ Interlaken, पता नहीं है कैसे कैसे बोलते हैं। तो फिर हाँ हम लोग जा रहे हैं, जाते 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 मतलब हम लोग ऐसे ही हमारा सफ़र रहा यार। मतलब हम लोग जहाँ पर अच्छा सा स्पॉट नज़र आता हम लोग वहीं पे उतर जाते, थोड़ा सा पिक्चर्स क्लियर क्लिक करते, वहाँ का ब्यूटी जो नेचर है उसको एंजॉय करते, कॉफ़ी वॉफ़ी पी लिया, ऐसे ही करते रहे हम लोग। मतलब एक्टिविटीज़ तो हमने कुछ नहीं किया। एक्टिविटीज़ करने के लिए यार हमारे इंडिया में कम एक्टिविटीज़ हैं क्या करने के लिए, कितनी सारी चीज़ें ऐसे ही मिल जाएंगी। बट इंडिया में भी नेचर है, बट अब उतनी दूर गई हूँ तो ऐसे नहीं करूँगी ना कि मैं किसी एक्टिविटी में जाएंगे करेंगे फिर वहाँ पे हाथ पैर टूट जाए तो फिर इतने पैसे खर्च करके गए हैं, पता चले कि चोट वोट लग गई मुझे या किसी बच्चे को, फिर हम लोग बैठे रहे होटल में। इससे अच्छा है बस सड़कें घूमते रहो और जो भी वहाँ का नज़ारे हैं उसको ना एंजॉय करते रहो। मैंने तो बस यही किया। मैंने बहुत ज़्यादा घूम, मैं बहुत ज़्यादा घूमी हूँ, खाई हूँ एंड बस इतना ही मैंने किया है। बाकी सब मुझे नहीं पता। वीडियोस भी पता नहीं मैंने कैसे कैसे, आपको पता है मैंने कितनी सारी वीडियोस बनाई थी? बाप रे, आधी तो आधी से ज़्यादा वीडियोस तो मैंने ना इतनी गड़बड़ कर रखी है। कहीं पे पता नहीं आधी आधा कैप्चर हुआ है, कहीं नहीं हुआ है, कहीं पे मैंने कैमरा ऑन ही नहीं किया है, बट ऐसे ही पकड़ के रखी थी। तो फिर ये है जी Switzerland Interlaken की गलियाँ, जहाँ से मैं गुजरी हूँ। ये है Interlaken. एक्चुअली ये वाला जो पार्ट है ना, ये जो लेक ऐसे नज़र आ रहा है, ये कितना बड़ा है तो बहुत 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 ज़्यादा बड़ा है। मतलब Interlaken मतलब दो जगहों के बीच का ये बीच का लेक है। और ये आ, पता नहीं मतलब मुझे तो ये बोला गया था कि इसी को आ, मतलब वो लेक की वजह से कुछ फेमस है ऐसे वैसे करके। तो मे बी मुझे इतना नहीं पता क्योंकि मेरा तो वो इससे ना कोई लेना देना नहीं था कि क्यों इसको Interlaken बोलते हैं, क्या बोलते हैं। मैं इन सब फालतू के चक्करों में पड़ती नहीं हूँ। मुझे बस घूमने मिल जाए, चाहे वो कहीं पर भी हो, मतलब एंजॉय करने मिल जाए, बाकी सर दर्द किसको लेना है। अगर किसी को इसके बारे में पता है तो फिर प्लीज़ मुझे भी थोड़ा सा बता देना। ये है जी, हम लोग यहाँ पे अभी Interlaken आ चुके हैं। हम लोगों ने अपनी गाड़ी पार्क कर दी है, पता नहीं कहाँ पार्क की है, अभी तो वो भी याद नहीं है। ये देखो जी पैराशूट से। मैं तो हंड्रेड एंड टेन परसेंट कभी भी इस ये वाला एक्टिविटी जो मैं नहीं करूँगी। अगर आप किसी को करना पसंद है तो फिर you can do this there. और ये वो जगह है जहाँ पे मैं बहुत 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 साल पहले गई थी। सो it was like मतलब पहले हम लोग अकेले गए थे, अभी बच्चों के साथ। मैं ना बच्चों को बता रही थी ये जगह पे हम आए थे, ये जगह पे हम आए थे, तब ऐसा था, तब ऐसा था। मैं सारी सारी चीज़ें ना बता के बच्चों को वहाँ पे फ़ोटोज़ क्लिक करवा रहे थे, जहाँ जहाँ पे हम गए थे, जहाँ जहाँ पे हम लोग हम लोगों ने पिक्चर्स के क्लिक करवाए थी, वो सब चीज़ें वो जगह है ना सबको बता रहे हैं बच्चों को हम। तो फिर वो एक पार्क देखने के बाद में हम थोड़ा सा आगे बढ़े। अभी मुझे याद भी नहीं आ रहा यार मैं कहाँ कहाँ आगे बढ़े। नहीं नहीं एक्चुअली सॉरी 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 मुझे याद आ गया। तो अब ये देखो, और फिर हमने ये सोचा कि चलते चलते हम लोग कहाँ पे जाएंगे। फिर हम लोग कार लेके गए और फिर ये Interlaken ये वाला जो प्लेस है ना, यहाँ पे ये ये भी एक जगह है जहाँ पे हम लोग बहुत साल पहले जब आए थे तब आए थे। और ये जो आप माउंटेन देख रहे हैं, ये फेस वाला माउंटेन बोल के <laughs> कुछ तो कि उसका स्टोरी था, पता नहीं किसी प्रिंस को किसी ने कर्स कर दिया था एंड ऑल काइंड ऑफ। बहुत इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, मैंने इतने साल पहले सुनी थी, आज तो मुझे याद भी नहीं है। तो मैंने उसको रखा है नाम, हमने आ, मैंने बच्चों को बोला हम लोग फेस वाला रॉक के पास जा रहे हैं, तो हम लोग गए। एंड ये ज़्यूरिख वाला ये जो स्टेशन है, मतलब युंगफ्राउयोख अगर जाना है किसी को तो फिर this is the place जहाँ से आप टिकट लेते हो इस रेलवे स्टेशन में एंड नेक्स्ट डे मतलब जिस भी दिन आपको जाना होता है, वहाँ पे अर्ली मॉर्निंग आपको जाना होता है। And then you have to take a ticket take a train and वो जो होता है ना टॉप ऑफ़ माउंटेन जहाँ पे पता नहीं काजोल एंड शाहरुख का कोई तो की मूवी हुआ था शूट हुआ था। कौन सा? डी डी एल जे हाँ उसका एक गाना डी डी एल जे था। अरे यार, मैं तो मूवीज़ में भी इतनी बुरी हूँ यार। मतलब मुझे अब पता नहीं है कौन सा मूवी है। अब देख लो मेरा ये हाल है। मैं ऐसी वाली इंसान हूँ। अब हूँ तो हूँ ऐसी, हर किसी को मूवीज़ में शौक़ हो, इतना ज़रूरी तो नहीं है ना। तो मैं वैसी वाली इंसान हूँ जिसको मूवीज़ में बिल्कुल भी शौक़ नहीं है। I am a cartoon person मुझे कार्टून बोल दो, मैं अच्छे से पूरा दिन रात बैठ के देखूँगी। फिर वहाँ पे घूम घामने के बाद में हमें लगी भूख। तो फिर हम रेस्टोरेंट ढूंढते हुए आ गए और इस स्ट्रीट में Interlaken में मैं बता रही हूँ, मैंने सोचा कि पता नहीं मिलेगा कि नहीं। तो फिर हमें इतनी एक गली मिल गई जहाँ पे ना इंडियन फ़ूड हलाल फ़ूड सब मिल रहा था। तो फिर ये वाला शॉप है स्पेशली है ना, अगर आप हलाल मीट लेके जाके खुद से कुकिंग वगैरह करना चाहते हो तो you can go there. And this banda he was like very friendly and he helped us कि uh, कौन सा मीट लेना है क्या लेना है this that and all and he was very sweet and very nice person आप uh, हलाल मीट चाहते हो खुद कुकिंग करना चाहते हो अगर आप अकोमोडेशन लेके हो तो फिर आप यहाँ से मीट वगैरह ले सकते हो। इस जो नाम है ना वीडियो में नाम आपको नज़र आया शॉप का आप उसको ना थोड़ा सा गूगल कर लेना। और ये एक ब्यूटीफुल सी चर्च थी, यहाँ पर भी हम लोग पिछली बार आए थे मतलब बहुत बहुत साल पहले जब मैं यहाँ पे आई थी तो अभी बच्चों को वही हम लोग भी बता रहे थे कि ये वाली जगह है जहाँ मतलब हम लोग पहले विज़िट कर चुके थे, ये वाली गलियाँ हैं दिस दैट एंड ऑल फिर हम लोग वहाँ पे थोड़ा सा बैठे, थोड़ा घूमे एंड uh, पिछली बार हम लोग जब आए थे तब लोग हम लोग मतलब होटल लेके हम लोग uh, रुके हुए थे। It was just a week but अब इस बारी जो हम Europe ट्रिप में गए हैं तो ये देखे जी, यहाँ पे ना इंडियन फ्लैग देखे था। लाइक अरे वाह Indian flag I was so happy यार, होता है ना हमारी कंट्री का कुछ भी नज़र आ जाए तो होता है ना थोड़ी सी हैप्पीनेस तो I was like हाँ देखो, यहाँ पर भी इंडियन फ्लैग लगा हुआ है। ऐसे में ना, ऐसे प्राउड मोमेंट था। I was like ये देखो देखो, ऐसे बोल रही थी। तो फिर हमारा घूमना घामना ख़त्म हो गया था। अभी फिर से हम चल पड़े हैं घर वापस। घर में वापस मतलब Montana, क्योंकि हम लोग Montana से आए हैं ना Interlaken, फिर हमें जाना था क्योंकि हमारा अकोमोडेशन तभी वहीं पे है। तो हम लोग जा रहे हैं Montana क्योंकि नेक्स्ट डे हमें जाना है, मतलब वो जगह खाली करनी है। हम लोग अपने नेक्स्ट डेस्टिनेशन में जाएंगे। नेक्स्ट डेस्टिनेशन में कहाँ जाएंगे ये वाली वीडियो तो मैं इतनी जल्दी नहीं बता रही हूँ, बना रही हूँ, क्योंकि यार मैं वीडियो बनाती हूँ व्यूज़ ही नहीं आते तो फिर मेरा ना ऐसा मन ख़राब हो जाता है। फिर हम लोग जाते वक्त ना यही है Montana, Montana में ये है बेला विस्ता इस्तानबुल जो है ना, एक रेस्टोरेंट है, यहाँ पे हम लोग गए थे मतलब खाना वाना तो सब कुछ हो गया था Interlaken में तो यहाँ पे हम लोगों ने कॉफ़ी पी। तो फिर यहाँ पर भी आपको हलाल फ़ूड मिल जाएगा Montana में। अगर आप कभी विज़िट करें, जगह पे विज़िट करें तो इसलिए मैंने सोचा कि हम लोगों ने बस कॉफ़ी पी थी but it was a very nice place तो मैंने सोचा कि चलो वीडियो बना के डाल देते हैं। तो फिर मैंने डाल दी वीडियो बना के। आप देख सकते हो इसका आ, मतलब अच्छी सी प्लेस है वेरी ब्यूटीफुल प्लेस मुझे तो बहुत अच्छा लगा। चलें जी हाँ अभी नेक्स्ट वीडियो ना थोड़ी अच्छी वीडियो मतलब व्यूज़ थोड़ी से आए ना तो इंसान का ना मन करता है कि वीडियोस बना के डाले। वरना आपको तो पता है ना कि यार वीडियो मतलब ये अपलोड करने में में भी ना मेहनत लगती है। अगर व्यूज़ नहीं आ रहे ना तो थोड़ा सा ना ऐसा होता है कि यार दफ़ा करो, एक तो मेहनत पड़ो ऊपर से कुछ नहीं आ रहा। I know मैं बहुत बहुत लेट वीडियोस डाल रही हूँ बट यही होता है ना कि वीडियोस में व्यूज़ नहीं मिलते तो फिर मैं बोलती हूँ कि दफ़ा करो, मैंने नहीं डालना अभी। फिर मन होता है, फिर मुझे ना याद आता है कि यार अभी ऐसे दफ़ा तो नहीं कर सकती, मुझे तो वीडियोस तो बनाने पड़ेंगे ही। क्योंकि ये वाला जो मतलब चैनल है ना, ये ऑनेस्टली स्पीकिंग मैंने नहीं बनाया, ये मेरे बेटे ने बनाया, ये मेरे बेटे का सपना है जो उसने अपनी माँ के लिए देखा है। जैसे हम अपने बच्चों के लिए एक सपना देखते हैं और हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारे बच्चे आ, मतलब थोड़ा सा उसको ना सीरियसली ले। तो मेरा ये वाला चक्कर है कि मेरे बेटे ने बनाया है मेरे लिए कि मेरी माँ तो यार घर वाली ही है, बाहर निकलती नहीं है। तो फिर मैंने सोचा कि मैं घर से ही ना कुछ ना कुछ कर लूँ ऐसे ऐसे बोल के। तो ये रहा जी अकोमोडेशन हम लोग छोड़ रहे थे। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये मेरा एग्ज़िट वाला वीडियो है। इस।